नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको गुप्त नवरात्रि के पांचवें दिन की व्रत कथा कहने जा रही हूं, तो चलो कथा शुरू करते हैं। मनुष्य की हर चिंता को दूर कर उनकी मनोकामनाओं को पूर्ण करती है। मां छिन्नमस्ता का स्वरूप थोड़ा हटकर है। आज गुप्त नवरात्रि का पांचवा दिन है। आज भक्त मां छिन्नमस्ता या छिन्नमस्तिका की पूजा अर्चना करेंगे। मां छिन्नमस्ता को चिंतापूर्णी भी कहा जाता है। मां छिन्नमस्ता को 10 महाविद्याओं में पांचवा स्थान प्राप्त है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार मां छिन्नमस्ता मनुष्य की हर चिंता को दूर कर उनकी मनोकामनाओं को पूर्ण करती है। मां छिन्नमस्ता का स्वरूप थोड़ा हटकर है। छिन्नमस्ता देवी के हाथ में अपना ही कटा हुआ सिर है तथा दूसरे हाथ में कटार धारण की है। इस महाविद्या का संबंध महाप्रलय से है। देवी छिन्नमस्ता को, को भगवती त्रिपुर सुंदरी का ही रौद्र रूप माना गया है। पूजा के बाद कथा का पाठ करना चाहिए। देवी छिन्नमस्ता की कथा। पौराणिक कथा के अनुसार प्राचीन काल में छोटा नागपुर में रज नामक एक राजा राज करते थे। राजा की पत्नी का नाम रूपमा था। इन्हीं दोनों के नाम से इस स्थान का नाम रजरूपमा पड़ा, जो बाद में रजरप्पा हो गया। एक कथा के अनुसार एक बार पूर्णिमा की रात में शिकार की खोज में राजा दामोदर और भैरवी नदी के संगम स्थल पर पहुंचे। रात्रि विश्राम के दौरान राजा ने स्वप्न में लाल वस्त्र धारण किए तेज मुखमंडल वाली एक कन्या देखी। उसने राजा से कहा, हे राजन, इस आयु में संतान न होने से तेरा जीवन सूना लग रहा है। मेरी आज्ञा मानोगे तो रानी की गोद भर जाएगी। राजा की आंखें खुली तो वे इधर उधर भटकने लगे। इस बीच उनकी आंखें स्वप्न में दिखी कन्या से जा मिली। वो कन्या जल के भीतर से राजा के सामने प्रकट हुई। उसका रूप अलौकिक था। ये देख राजा भयभीत हो उठे। राजा को देखकर देख वो कन्या कहने लगी, हे राजन, मैं छिन्नमस्तिके देवी हूँ। कलयुग के मनुष्य मुझे नहीं जान सके हैं, जबकि प्राचीन काल से गुप्त रूप से निवास कर रही हूँ। मैं तुम्हें वरदान देती हूँ कि आज से ठीक नौवें महीने तुम्हें पुत्र की प्राप्ति होगी। देवी बोली, हे राजन, मिलन स्थल के समीप तुम्हें मेरा एक मंदिर दिखाई देगा। इस मंदिर के अंदर शिलाखंड पर मेरी प्रतिमा अंकित दिखेगी। तुम सुबह मेरी पूजा करो। ऐसा कहकर छिन्नमस्तिके अंतर ध्यान हो गई। इसके बाद से ही यह पवित्र तीर्थ रजरप्पा के रूप में विख्यात हो गया। बोलो छिन्नमस्ता माता की जय। दोस्तों, आपको ये कथा पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को अपने फैमिली ग्रुप में शेयर कर दें जिससे वह भी गुप्त नवरात्रि की संपूर्ण व्रत कथाएं सुन पावे। धन्यवाद।